दोस्तों, सर्दी का मौसम आते ही बारी आ जाती है रंग बिरंगे फूलों को लगाने की। तो hi everyone, welcome to my channel Sunny's Garden में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कौन कौन सी सीडलिंग हमने परचेज़ की है और कैसे इनको लगाया जाए, किस तरह की मिट्टी बनाई जाए। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, पिछली वीडियो में आपने देखा था हमने अपने गार्डन के लिए विंटर सीज़न की ढेर सारी शॉपिंग की थी और उसी में था मेरे जो Flower Plant की सीडलिंग। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप यहाँ देख रहे हैं डहलिया की, ये जो बिग वाला डहलिया होता है बड़े साइज़ का, उसकी सीडलिंग है। कटिंग से ये plant तैयार किए गए क्योंकि अगर इसको बल्ब से तैयार करेंगे तो एक तो ग्रो होने में टाइम लेता है, दूसरा उसमें flower भी छोटे बनते हैं, इसलिए कटिंग से तैयार की हुई सीडलिंग ही परचेज़ करें। ये मुझे पड़ी है दस रुपये ईच। दोस्तों, सेकंड नंबर पे आप देख रहे हो मेरी बिगोनिया की सीडलिंग है, मिक्स कलर की ये वैरायटी है और इसके अंदर बहुत ही कलरफुल flower आते हैं, छोटे छोटे बंचेस में flower आते हैं और लंबे समय तक ये टिके रहते हैं। बस ओवर वाटरिंग से इनको बचाना होता है। ये मुझे पड़ी है सेवन रुपीज़ ईच। इसके बाद जो नेक्स्ट फ्लावरिंग plant की सीडलिंग है वो है विनका। विनका देखो दोस्तों, देसी जो वैरायटी होती है वो तो कहीं भी खिल जाती है और फिर से प्रोपोगेट होती रहती है, यानी कि उसके बीज बिखरते रहते हैं और बार बार वो जर्मिनेट होती रहती है। बट यह हाइब्रिड वैरायटी है, इसमें कई कलर के flower होते हैं और ये मैंने लिया दस रुपये ईच और इसको मैं लगाऊंगी। वैसे मेरे पास चार पांच वैरायटी के flower ऑलरेडी है मेरे गार्डन में विनका के, बट जब फ्लावरिंग plant देखती हूँ तो मुझसे कंट्रोल नहीं होता और मैंने ये विनका के भी plant परचेज़ किए। दोस्तों, नेक्स्ट plant आप देख रहे हो पिटूनिया। पिटूनिया की भी ये मिक्स वैरायटी है और इसको मैंने परचेज़ किया है सिक्स रुपीज़ ईच plant. बहुत शानदार plant होता है, बहुत ज़्यादा बम्पर फ्लावरिंग करता है, काफ़ी कलर में ही आता है, single petal double petal, but ये सिंगल पेटल की वैरायटी है, बाकी flower खिलेंगे तब पता चलेगा। तो इसको मैंने परचेज़ किया सिक्स रुपीज़ ईच। नेक्स्ट जो बेबी plants आप देख रहे हो ये है हमारा डाइंथस का। डाइंथस का मिक्स कलर की वैरायटीज़ है। डाइंथस के भी दो तीन कलर मेरे पास ऑलरेडी है, जिसको मैंने रेगुलर हर साल मैं उसको मल्टीप्लाई करती रहती हूँ। बट इसके अंदर मैं देखती हूँ कि कौन कौन से कोई नया कलर शायद मिल जाए, इसलिए मैंने परचेज़ किया है और इनकी कॉस्ट है फाइव रुपीज़ ईच। नेक्स्ट जो सीडलिंग आप देख रहे हो दोस्तों, ये इम्पेशन की है और इम्पेशन के plant में भी बहुत बम्पर फ्लावरिंग होती है, बहुत शानदार plant होता है और एक साथ ये सैकड़ों की संख्या में flower प्रोड्यूस करता है। बहुत ही ब्यूटीफुल इसमें भी मिक्स वैरायटी है ये और ये plant मुझे पड़ा है सेवन रुपीज़ ईच। इसके बाद बारी आती है स्टॉक flower की। जी हाँ दोस्तों, ये स्टॉक के flower है और बहुत शानदार इसमें भी फ्लावरिंग होती है। ये सीडलिंग मुझे मिली है सेवन रुपीज़ ईच।
बहुत शानदार और कलरफुल इसमें flower निकलते हैं, मल्टी स्टिक्स निकलती है और पूरा जैसे कट flower की तरह से इसको हम डेकोरेट भी कर सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल flower इसमें प्रोड्यूस होते हैं। इसके बाद अगला plant आप देख रहे हैं एंथोरियम का। जी हाँ दोस्तों, एंथोरियम की सीडलिंग है। ये भी एक विंटर स्पेशल plant है। इसके अंदर भी बम्पर फ्लावरिंग आती है। दोस्तों, अपने गार्डन को अगर हमें अमेजिंग लुक देना है तो उसके लिए डिफरेंट कलर के, डिफरेंट टाइप्स के flower हमें अपने गार्डन में लगाने होंगे। नेक्स्ट जो सीडलिंग आप देख रहे हैं ये है पेंजी की। पेंजी की भी दो वैरायटी आती है दोस्तों, एक बिग साइज़ की होती है और एक ड्राफ्ट वैरायटी होती है जिसके अंदर बहुत स्मॉल स्मॉल flower आते हैं। पेंजी का flower में एक अमेजिंग चीज़ ये है कि जब भी हम उसके तरफ घूमते हैं या हमें ऐसा फील होता है जैसे वो हमारी तरफ ही फेस करके मुस्कुरा रहा है। एक कैट फेस उसके ऊपर बना होता है। बहुत ब्यूटीफुल और मल्टी कलर में ये flower मिलते हैं। ये मुझे मिला है सेवन रुपीज़ ईच। इसके बाद बारी आती है वर्बिना की। वर्बिना के plant में भी दोस्तों बंचेस में flower आते हैं और मल्टी कलर के बहुत लंबे समय तक ये flower रहते हैं plant के अंदर। और एक बुके यानी कि गुलदस्ता बनाने के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल शानदार जो फ्लावरिंग plant होता है ये विंटर सीजन में लंबे समय तक चलता है। इसके बीज कलेक्ट करके रख लीजिए, नेक्स्ट ईयर फिर से उसको ग्रो कर दीजिए। इसकी सीडलिंग मुझे मिली है सेवन रुपीज़ ईच। इसके बाद बारी आती है एस्टर plant की। जी हाँ दोस्तों, एस्टर का जो flower होता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, लंबे समय तक टिका रहता है और जब उसके flower को हम क्रश करके देखते हैं तो बिल्कुल पेपर की तरह से उसमें से साउंड निकलती है, यानी कि बहुत ही हार्डी उसकी पेटल होती है। ये जो सीडलिंग मुझे मिली है दस रुपये ईच मिली है। अगला जो plant है दोस्तों वो है सिनेरेरिया का। सिनेरेरिया की खासियत ये है कि जब इसमें ब्लूमिंग होती है तो plant से पेटल से ज़्यादा इसके अंदर फूल होते हैं, यानी कि हज़ारों की संख्या में एक साथ ये फूल प्रोड्यूस करता है और पत्ता एक भी नज़र नहीं आता। बस ध्यान ये रखना है कि सीधे इसको सनलाइट में ना रख के सेमी शेडेड एरिया में हमें इसको रखना होता है और इसके बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग इसके अंदर नहीं करनी होती है हमें। ये मुझे मिला है दस रुपये ईच plant है इसका। और अब last but not least calendula. जी हाँ दोस्तों, कैलेंडुला के बिना आपका विंटर गार्डन अधूरा सा लगता है क्योंकि इसके अंदर भी सैकड़ों flower प्रोड्यूस होते हैं और लंबे समय तक ये खिले रहते हैं। बहुत ही अमेजिंग इसमें तीन वैरायटियाँ आती है। अब इनके अंदर flower जब खिलेंगे तब पता चलेगा। मल्टी पेटल के ये सीडलिंग है, ये मुझे मिला है फाइव रुपीज़ ईच। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसको ग्रो करने की। सीडलिंग को ग्रो करने के लिए बहुत बड़े पोट की आवश्यकता हमें नहीं होती। वैसे भी विंटर सीज़न में जो पानी है वो बहुत कम सूखता है, तो हम छः से आठ इंची के पोट इसके लिए मैक्सिमम होता है। इसके अंदर बहुत आसानी से plant सर्वाइव कर जाते हैं क्योंकि सैलो रूट होते हैं। तो सबसे पहले आपको प्लांटर लेना है। प्लांटर का साइज़ छोटा होगा तो ज़्यादा बेटर होगा। उसके बाद उसके जो ड्रेनेज होल है उसको नीचे से किसी कंकर पत्थर से कवर कर दीजिए। इतना रखिए कि पानी ड्रेन आउट हो सके, मिट्टी बाहर ना निकले।
तो इस तरीके से यहाँ देख रहे हो कि मैंने इसके अंदर ये जो टूटे हुए गमले के टुकड़े हैं उसको डाल दिया है। इसके बाद बात करते हैं सॉइल मिक्सचर की। तो दोस्तों विंटर फ्लावरिंग plant के लिए जो सॉइल मिक्सचर हम बनाते हैं वो बहुत ही वेल ड्रेन होना चाहिए, क्योंकि बहुत शैलो रूट इनकी होती है, बहुत नाजुक होती है और उसमें थोड़ी सी भी ओवर वाटरिंग होते ही वो plant हमारा क्या है कि डाई बैक हो जाता है या रूट रोट होने के कारण ख़त्म हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन ना आए उसके लिए मिट्टी बिल्कुल आपको वेल ड्रेन सॉफ्ट सॉइल बनानी है, क्योंकि बहुत नाजुक plant है तो इसकी रूट को सर्वाइव करने के लिए बहुत ही जो सॉइल टेक्सचर है बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। इसके अंदर कंपोस्ट मिक्स है और मैक्सिमम इसके अंदर मैंने लीफ कंपोस्ट और काउ डंग कंपोस्ट को यूज़ किया है। सिंपल ये देखिए, जो मेरे गार्डन में जितनी भी पत्तियां निकलती है, जितनी भी जो आ, पत्तियां सूख के झड़ जाती हैं, उन सब का मैं कंपोस्ट में कन्वर्ट कर लेती हूँ और उसी को मैं अपने plant के अंदर यूज़ करती हूँ। इसके बाद दोस्तों हम सीडलिंग को लगाने का तरीका बताते हैं। इस तरीके से सीडलिंग को उसकी ट्रे के अंदर से निकाल लीजिए। देखिए कितनी शानदार रूट बनी है। बस हमें ध्यान ये रखना है कि जो ये कोकोपिट के अंदर ग्रो की हुई होती है, कोकोपिट एक बहुत ही सॉफ्ट नाजुक सा आ, मिक्सचर होता है। इसके अंदर जब इसकी रूट बहुत ही नाजुक होती है, देखिए अगर इसको हम डायरेक्ट ऐसे रिमूव करेंगे तो क्या होगा कि ये टूट जाएगी। तो इसको पानी के अंदर डिप करके आप रिमूव कर सकते हैं या हल्का सा इस तरीके से झाड़ लीजिए, जो एक्स्ट्रा इसके अंदर से कंपोस्ट है, ये कोकोपिट है, ये निकल जाएगा। और उसके बाद पोट के सेंटर में एक होल करके इस तरीके से इसको लगा दीजिए। बहुत गहराई में इसको इसके अंदर दबाना नहीं है, हमें बस ध्यान ये रखना है कि जहाँ से इसका जितना एरिया में इसका जो था रूट था उसी को हमें रूट बॉल को नीचे दबाना है, बाकी इसका जो तना है, स्टेम है, उसको इसके अंदर मिट्टी के अंदर नहीं दबाना है। देखिए अगर ज़्यादा इसको गहराई में हम दबा देंगे तो जो इसका तना है वो सड़ जाएगा, फंगस लग जाएगा उसमें पानी के चलते। तो थोड़ा सा इसको ऊपर रखिए, नीचे जैसे जैसे इसकी रूट ग्रो करेगी plant अपने आप पकड़ कर जाएगा। plant हमारा लग गया दोस्तों। इसके बाद बारी आती है वाटरिंग की। तो पोल जो सीडलिंग है हमारी बहुत छोटी है, तो इसके अंदर पानी हमें सिर्फ इतना देना है कि ये जितना इसका एरिया है, यानी कि plant के साइज़ के हिसाब से उसके आसपास की मिट्टी गीली हो जाए। पूरी तरह से इसको डिप करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पौधा बहुत छोटा है और ओवर वाटरिंग करके हमें इसको डुबो डुबो के मारना नहीं है। बस इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। इस तरीके से ये plant हमारा सर्वाइव कर जाएगा। मिट्टी में ऑलरेडी मॉइस्चर है, क्योंकि कल मेरे यहाँ बारिश हुई थी, तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा वाटरिंग की इसको आवश्यकता नहीं है। और डेली बेसिस पे आपको स्प्रेयर की सहायता से, यानी कि स्प्रे पंप की सहायता से इसको बस हल्का सा ऊपर से स्प्रे करते रहें, मिट्टी में नमी बनी रहे। उसके बाद आप देखेंगे दो से तीन दिन के ही अंदर plant आपका ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा। बड़ा होने के बाद इसको हम बड़े पोट के अंदर शिफ्ट कर सकते हैं, बट जो छोटा plant होता है उसको कोशिश कीजिए जितने छोटे पोट में आप लगाएंगे उतने अच्छे से वो सर्वाइव कर पाएगा। तो वीडियो में आपने देखा कि इस विंटर सीजन में कौन-कौन से फ्लावरिंग plant है जिससे हम अपने गार्डन को सजा सकते हैं और किस तरह की मिट्टी में लगा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें, और हाँ, अगर अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई-नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.